नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं One India मैं हूँ आपके साथ प्रशान शर्मा भारत बनाम पाकिस्तान के बीच इसी साल 33 अक्टूबर को T20 विश्वकप मुकाबला खेला जाना है जिसके लिए दोनों देशों को बेसबरी से इंतजार है ये मैच पूरे विश्वकप का सिर्फ इसलिए ही सबसे बड़ा मैच नहीं है क्योंकि भारत पाकिस्तान पुराने विरोधी हैं बलकि ये मैच कमाई के मामले में भी मेजबान देश को माला माल कर देता है इस साल होने वाले टीटवंटी विश्वकप का असर अभी से देखने को मिल रहा है क्योंकि इस मैच की सारी ओनलाइन टिकेट बिक चुकी है आपको बता दें कि T20 विश्व कप के अधिकारिक ट्विटर हैंडल पर ओनलाइन टिकेट का लिंक दिया गया था सिर्फ शुरुवाती एक घंटे में ही 60,000 टिकेट बुक हो गए भारत पाकिस्तान के बीच आखरी T20 विश्व कप मैच कई लोगों को देखने को नहीं मिला था और इसका सबसे बड़ा कारण था कोरोना वाइरस कोरोना वाइरस ने विश्व कप के सबसे बड़े मुकाबले पर भी अपना ग्रहन लगाया था लेकिन जब क्रिकेट फैंस को एक और मौका मिला तो उन्होंने एक घंटे में ही सारी टिकेट खरीद ली भारत पाकिस्तान का ये मुकाबला मैलबर्न क्रिकेट ग्राउण पर होना है इस ग्राउण पर करीब एक लाख लोगों के बैठने की विवस्था है हाला कि कोरोना वाइरस को देखते हुए आयोजको ने अभी सिर्फ साथ हजार टिक्टो का वंटन ही प्री बुकिंग के लिए रखा गया था बता दे कि 16 अक्टूबर से विश्विक अप की शुरुआत होगी जहां 22 अक्टूबर से सूपर बारा के मुकाबले खेले जाएंगे जिसकी शुरुआत साल 2021 की फाइनल टीम औस्ट्रेलिया बनाम न्यूजिलेंड के साथ होगा उसके बाद भारत पाकिस्तान 23 अक्टूबर को आमने सामने होगी बाकी की तमाम खबरों के लिए वन इंडिया के साथ